हलो दिस इस अभीजीत और आज मैं आप लोगों को बिलिंग के बारे में बताऊंगा तो मैं जो साइट पर एक्चुली जो बिलिंग होता है मैं वही आपको समझाऊंगा कोई और एक्ष्टा नहीं समझाऊंगा क्योंकि मैं प्लानिंग में बैठता था और बिलिंग देखता था तो मैं आपको वैसे ही short में अभी समझाता हूँ detail में और बनाऊंगा तो सबसे पहले बता दू कि बिल में दो चीजे होती है एक होता है आपका measurement sit जो कि front में रहता है और दूसरा रहता है आपका जो back का value रहता है actual में जो हम लोग को verify करना है वो सही है कि ने measurement वगेरा या तो उसी से हम लोग करते हैं तो इसमें full details दिया रहता है जैसे यह एक earthwork का bill है यह इस challenge से इस challenge मतलब यह समझ लेजिए एक date का एक month का bill है और उसका challenge यहाँ से यहाँ है यहाँ से यहाँ है समझ लीजिए challenges दिया रहता है from to वो कुछ भी हो सकता है फिर कौन से side का है RHS है LHS है क्या है item क्या है embankment है अत्वा का काम है अब layer wise bill होता है जैसे मैंने वीडियो में समझाया है कि काम layer wise होते है अब RFI number RFI क्या होता है RFI होता है आपका जो इनके भी जो client होते हैं वो जब inspect करने आते हैं उसके लिए होता है तो RFI के बारे में मैं detail में और बताऊंगा यहाँ पे मतलब RFI हर जगा जुरूरी नहीं है और यह है unit of measurement है उसके बाद जैसे यह समझ देजिए इंबेक्मेंट का layer है length कितना है इसका 150 meter किया है width कितना है width का भी अलग से offset निकालता है वो सब कहीं यह repeat तो नहीं कर रहा है कहीं यह ज्यादा तो नहीं दे रहा है तो जैसे कितना length किया है 150 meter किया है उसका width कितना है toe offset के साथ मिल रहा है कि नहीं कहीं extra या कम तो नहीं किया है वो देखना पड़ता है फिर thickness आप जानते हैं मैंने वीडियो में भी बताया है वीडियो जो है उसमें बताया है कि 200 mm thickness रहता है तो यह सब measure करके इन तिनों को multiply करके इसका total quantity आता है फिर center of stretch है center of stretch मतलब यह दोनों का average होता है उसके बाद borough area challenge उसको बोलते हैं जहां से मिट्टी लाता है अगर आप यह सब चीजह नहीं जानते तो आप मेरा जरूर practical है उसमें practically है कि कौन सा चीज क्या होता है कहा होता है तो borough area से लाते हैं फिर वो कहां तक पहुंचाएंगे तो जो रास्ते में जो ले के जाता है गारी उसको बोलते है लीड एक्स्ट्रा लीड यह सब जितना है जो एक्स्ट्रा बनता है यह तो लीड के हिसाब से आपका एक permit रहता है कि इतना lead तक ही इतना पैसा मिलेगा समझे कि है पर cubic meter में आपका 100 रुपया मिलेगा ठीक है या 110 रुपय मिलेगा लेकिन वो रहता है कि आपको यह रहेगा आप अगर 10 किलो मेटर तक जाते हैं तो लेकिन side condition ऐसा है कि 10 किलो मेटर से आगे भी चला गया तो वह अहां extra lead आ जाएगा आपका 11 किलो मेटर 12 किलो मेटर तो extra lead का billing अलग से होता है extra पैसा मिलता है contractor को तो इस तरीके से मैं पूरे detail में बताऊंगा आपको offset कैसे कैसे verify करना है कैसे repeat ना हो यह समझाओंगा क्यूंकि मैंने बताया है कि मैं regular videos upload करूंगा तो मैं कोसिस कर रहा हूं आपको एक synopsis दिखा दूं कि कैसे billing होता है तो इधर अगर remarks वगरा कुछ है समझिए कि बोल्डर वगरा आ गया या इस चीज के लिए नहीं हो पाया या यहां पर यह चीज एक्स्ट्रा हो गया है वो सब remarks में लिख सकते हैं और यह सब का basis पर यहां पर measurement sit बनता है स्टार्टिंग में measurement sit में भी वही है चैनेज देना परता है unit of measurement देना परता है पर यहां वह लीड वागरा नहीं रहता है तो यहां टोटल कॉंटिटी और जो भी एक्स्ट्रा है वो यहां पर remarks में दे देंगे यहां टोटल कॉंटिटी यहां आ जाएगा उसके बाद जो च चला जाता है और company के थुरू vendor को पैसे दे दिये जाते हैं तो यही है simple billing का rule तो यह बिल हमेशा आपको यह जो XYZ company मैंने लिखा है यही आपको बिल देगा और यह जो आपका example company है यह आपका client company है ठीक है तो यह वो लोग तो बिल दे देंगे extra भी दे सकते है बिलिंग इंज इस्टा ना जाए वही आपको करना है यह तो हो गया अर्थवर्क का बिल ऐसे ही होता है आपका बहुत बहुत चीजों का बिल होता है structure का बिल अलग है कोई material का बिल अलग है और लगवाग सबका measurement sheet एक ही होता है जैसे structure का अलग type होगा आपका यह जो material है उसमे quantity अगेरा यह length, height नहीं रहेगा उसमें कुछ और रहेगा तो यही सब है मैं सारे बिल आपको समझाओंगा तो बस यही है साइद मतलब यह आसा करता हूं को थोड़ा बहुत आपको इसके बारे में पता चल गया होगा तो इसका detail video में मैं जरूर बताऊंगा कि कैसे backup में कैसे करके उसको backup verify कैसे करते हैं टो offset ज्यादा है टो offset कुछ नहीं होता उसका जो जैसे आप layer wise मैंने समझाया है layer wise करते हैं तो वो उपर के तरफ कमते हुए जाता है क्यूं कमता है वो मैंने सब explain किया है पहले वीडियो में तो वो देख लीजेगा तो वो जो offset है extra ना कर दिया हो इसके लिए हमें वो निकालना पड़ता है अब ये कोई ज्यादा कम कर दे तो ये quantity ज्यादा कमा जाएगा और ये quantity ज्यादा कमा गया तो बिल ज्यादा देना पड़ेगा या कम देना पड़ेगा जो भी मतलब reconciliation में आपको दिक्कत आएगा और reconciliation क्या होता है reconciliation होता है कि हम इतना ही मतलब budget set किया है इतना ही quantity मेरा काम होना है उससे ज्यादा तो नहीं हो जा रहा है ठीक है तो उस सम्में दिक्कत आता है फिर billing engineer पे या पूरे project cost पे effect पड़ता है तो यहीं सब verify करना होता है एक billing engineer को और मैं बताना भुझत गया है यहाँ item description होता है हर काम के लिए अलग-अलग item description होता है product के लिए अलग होता है structure के लिए अलग होता है excavation के लिए अलग होता है और यह देखने के लिए धन्यवाद और आगे भी मेरे वीडियो देखते रहे है और इसका detail वीडियो में मैं मतलब सारे चीज़ explain करके जलूर बनाऊंगा पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका दिन सुभो